चेले तो स्टाट करते हैं हम लोग एक्जामपल नमबर 9 विश टर्म आफ एपी 3, 15, 20, 7, 39, dot, dot, dot विल बी 120 more than its 21st टर्म तो सबसे पहले आप क्वेश्चन को समझे एक क्वेश्चन क्या कह रहा है एक एपी है आपके पास 3 है, 15 है, 27 है, 39 है इसी तरह ये एपी लिखा गया है कह रहा है इसका कौन सा टर्म इस तरह से अगर हम लिख रहे है तो इसका कौन सा टर्म जो है इसी के 21st टर्म से 120 अधिक है है ना, इसी का आखिर कौन सा एक टर्म है जैसे 39 है, 27 है और 15 है तो इसमें से इसी तरह का जब आगे की और बढ़ेंगे तो कौन सा टर्म है जो इसी AP के 21st टर्म से 120 अधिक है हमको भी नहीं मालूम है कि कौन सा है और आपको भी नहीं मालूम है तो उसका एक अहीं तरीका है माल लिया जाए कि लेट एनेथ टर्म एनेथ टर्म भी 120 more than more than its more than its 21st टर्म माल लिया जाए कि इसका एनेथ टर्म जो है इसके 21st टर्म से 120 अधिक है इतना लिखने के बाद एनेथ टर्म को हम लिखते है TN और हम 21st टर्म को लिखते है T21 ये लिख देंगे तो इससे हमको बेचैनी हो जाएगी बेचैनी क्या होगी कि क्वेशन ने तो बोला था कि जो एनेथ टर्म है वो इसके 21st टर्म से 120 अधिक है जबकि हम क्या लिख दिये है कि इसका जो एनेथ टर्म है 21st टर्म के बराबर है तो अपनी गलती को कैसे सुदा रहेंगे हमको एक्वेशन को बराबर रखना है हम यहाँ पे इसलिए खड़े हैं ताकि ये दोनों एक्वेशन है बराबर है तो जो एनेथ टर्म है वह 120 अधिक है किसे से एधिक 120 तो 21st टर्म से तो अगर 21st टर्म से 120 यह अधिक है तो हम क्या करेंगे इदर वाले में 120 जूलते जोड़ेगे क्योंकि यह 120 कम रहा होगा समझ गे बहुदको इधर नहीं जोड़ेंगे क्योंकि ये तो 120 खुदा ही अधिक है तो दोनों को हमको बराबर रखना है और बराबर रखने के लिए हमको उधर जोड़ना पड़ेगा तो अब एनेथ टर्म को हम क्या लिख देंगे आपका क्या फर्मूला हो जाएगा a पलस एन माइनस वन इन्टू डी और बराबर इसके लिए का लिख देंगे a पलस 20 डी क्योंकि यहाँ पर हम 21 में से a गटा सकते है लेकिन यहाँ नहीं गटा सकते है तो यहाँ एन माइनस 1 ही लिखेंगे और पलस 120 तो a से a कट जाएगा मानके चलो n माइनस 1 है रहेगा और d का वैलू आप क्या निकाल सकते हो यहाँ पर 15 माइनस 3 15 माइनस 3 कितना 12 तो यह आपका 12 हो गया और यह 20 गुना फिर से 12 common difference यहाँ भी है और फिर 120 तो यह कितना हो गया 12 गुना के 24 240 और 120 360 और 12 चला जाएगा डिवाइड में तो यह हो जाएगा n माइनस 1 के पराबर तो बारत यह 36 तो n का वैलू आपका 30 और यहाँ से उदर गया 1 to 31 इसका मतलब हम answer में क्या लिखेंगे कि जो 31st term है वही मेरा answer होगा हमसे बुजाता ना कि कौन सा term which term of this AP तो हम लिख देंगे 31st term of this AP of this AP इस AP का 31st term जो है वह 120 अधिक होगा इसके 21st term से print कर लिजे क्रूस्चिक है भी रॉट क्रूस्पश्ट क्रूस्ब एम झाल झाल झाल